एक डिरेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट की डेट के बाद उसका फ्रेंड उसकी डेट को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए टाउन में आ जहाँ वर एक बहुत ही अजीब फैमिली थी जिसमें रिलेशनशिप के बीच में कोई भी लिमिट नहीं थी हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको इनोसेंट लाइस ये 1995 की एक हॉल्वूड मिस्ट्री मुवी एक्स्प्लेंट करने वालो इस मुवी की मिस्ट्री से बहुत ही अच्छा वाच बनाती है तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्ल इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए यहाँ पर पहुच जाता है उस डिरेक्टिव को एलन अपने फादर की तरह समझता था इस वाज़े से बहुत बुरा लगा एलन को अभी अभी डिवास हो आए तो अपने बेटी को भी अपने साथ हो लेकर आता है ये इंसेटन फ्र फोटो थी हेलेना ने कहा कि मेरे हसबंट के गुज़र जाने के बाद वही मुझे सहारा देने के लिए था हम दोनों में अफैर हो गया था हेलेना अलन से ते हैं कि अधूमें लगता है कि मेरी फैमिली को इन्वेस्टिएर्ट कर रहा था जो इंसिडेंट हो आथा इसमें किसी के भी कोई भी गलती नहीं थी एकक्श्ली ह Katherine के बेटे ने अपने ट्रिन ब्र quiet को accidentally मार दिया था हेलेना को लगता है शायद इसी केस की इंवेस्टिकेशन वो डिरेक्ट्टू कर रहा था हेलेना एलन से गहती है कि असा कुछ भी नहीं है मेरा बेटा मर्डरर नहीं है इसके बाद ही नीचा है और हेलेना एलन को अपने पूरी फैमिली से मिलवा देती है इसमें उसके एक बेटी है जिसका नाम है सीलिया सीलिया का एक फियानसी भी है हेलेना का बेट है जो सबको लगता है कि मर्डरर है उसका नाम है जेरेमी जेरेमी की एक वाइफ है जिसका नाम है मौड जेरेमी अभी अभी घर पर आ है, सिलिया उसे मिलती है पर उसके हाथ में कुछ था जो छुपा रही थी एक्च्वल में जेरेमी को सिलिया के मैरेज के बारे में पता नहीं था उसकी डेट फिक्स हो चुकी थी, ये इस कागस पर लिखी हुई थी जेरेमी सिलिया से जबरदस्ती एक आगस ले लेता है ये जो एक दुसरे से बरताव करते हैं, ये बहुत ही अनप्रोप्रियेट था ये सब देखने के बाद एलन यहाँ से चला गया, उसे लगता है इस फैमिल में कुछ ना कुछ तो गलत हो रहा है सिलिया का और एक फियांसे था, जिसके वेडिंग के पहले ही उसके डेथ हो चुकी थी ये फियांसे जेरेमी का भी फ्रेंड था, एलन अब जेरेमी पर शक करने लगता है नेकसीन में हम जेरेमी को उसके वाइप मौड के साथ देखते है मौर्ड जरेमी से अब डिवास मांग रही थी जरेमी ने सिर्फ अपनी मदर को जिलस फिल कराने के लिए मौर्ड से शादी की हुई थी इन रियालिटी एक अलग कंट्री से मौर्ड एक प्रोस्टिडूट थी वो नाजी भी थी और इस वज़े से जरेमी की मदर उसे हेट कर दी थी अब तीन साल गुजर चुके है तो मौर्ड जाती है कि जरेमी उसे डिवोस्ट दे गया और इसकी प्रोसेस भी वो करने वाले है नेसिन में जेरेमी और सिलिया की फियांसे के बीच में मैच चल रही थी जेरेमी बात्रूम गया तो उसे क्वेशन करने के लिए एलन उसके पास पोचता है इन दोनों पर सिलिया नजर रख रही थी एलन ने जेरेमे से पुछा कि सिलिया का एक्स फियांसे जब उसकी डेट होई थी तो तुम भी यही थे जेरेमे ने का मुझसे सवाल पुलिस ने बहुत बार पूछे है प्लीस मुझे हरास करना बंद कर दो इसके बाद एलन सिलिया के पास है वो कहता है तेरिक्टू के डेट के बहले तुम उसे मिलने के लिए गई हुई थी इसके बारे में हमें डिसकास करना पड़ेगा एलन ने अपना एड़रेस उसे दे दिया एलन रात में डारेक्ली सिलिया के घर में छुपकर पहुँच गया था वो देखता है कि मिड नाइट में सिलिया और जेरे में एक दूसरे को चॉकलेट खिला रहे थे इनके मुँव पर चॉकलेट लगा था तो एक दूसरे को किस भी कर दे ये देखकर वो शौक था एलन ने छुपके से घर में सिलिया को पकड़ लिया वो कहता है तुम उसे मिलने के लिए क्यों गई थी सिलिया ने कहा कि हमारी मिटिंग फिक्स हुई थी पर वो कभी पहुचा ही नहीं एलन बुछता है कि कुछ सालों पहले तुम्हारे फियांसे की डेथ हुई थी या इसके बीचे जेरेमी था तुम डिरिक्ट्व से मिलने के लिए क्यों कही थी सिलिया ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो डिरिक्ट्व मेरी फैमिली को इन्वेस्टिएट कर रहा था तो उसके बारे मुझे पूछना था ये सारी बाते उपर से जेरेमी सुन रहा था एलन कहता है कि तुम्हारे बास दो आपसे ने एक तो तुम मुझे रेजिस्ट करो या तुम मुझे केस में हेल्प कर सकती हो सिलिया ने फिर एलन को उसकी फियांसे की कार दिखाए एलन को सिलिया की फियांसे की कार देखनी थी ये देखने के बाद भी उसे कुछ भी इविडन्स नहीं मिलता एलन यहाँ सिर्फ एक दू दिनों के लिए आया हुआ था अगर उसे कुछ भी evidence नहीं मिलता तो यहाँ पर वो stay नहीं कर सकता उसका officer आकर उसी यही बात बताता है कि उसे इस family के अगेंज कोई भी evidence नहीं मिला तो इस वज़े से अब वो यहाँ stay नहीं कर सकता एलन यहाँ से जा रहा था तो उसकी translator रोने लग जाती है उसे लगता है कि पुरी जिन्दगी इस town में योज टक रहेगी वो चाहती थी कि एलन उसे अपने साथ ले कर जाए एलन उसे अभी भी मिला तो इस सारी चीज़ें नहीं कर सकता एलन यह नोटिस करता है और उसे सारा देता है निक्सिन में सिलिया की पूरी फैमिली डिनर कर रही थी एलना मौड से बुछती है कि तुम्हारी फैमिली का है शाय दो हमें जॉइन कर बात है हलना को पता था कि मौड के बैरन जर्मनी में और इस कंट्री में आने के लिए स्टरगल कर रही है वो ये सब बाते बोलकर उसे चिड़ा रही थी इस बात पर जैरेमिली और उसकी मदर में ध्जगरा हो जाता है रात में सिलिया के बाद उसका फियांसे आया उसे लगता है सिलिया उसे इगनोर कर रही थी तो उससे पूछ लेता है कि तुम्हें अभी भी लगता है कि हम दोनों को शादी करने चाहिए सिलिया कहती कि अफकोस करने चाहिए वो शूर होकर वहाँ से चला जाता है रात में सिलिया जब अपना वेडिंग ड्रेस टाय कर रही थी तो उसके बाद जेरिमी आया जेरिमी उसे टेच करने लग या सिलिया ने का अब हम छोटे नहीं रहे अब यह सब हम नहीं कर सकते है यह दोनों इंटिमेट होने लग गए थे तब जेरिमी उसे कहता है तुम ब्राइड को वेडिंग ड्रेस में नहीं देख सकते है फियांसे ज़रा सस्पीशिस होकर यहां से चला गया जरन में फिर से सिल्या के पास आता है तो सिल्या ने का क्या प्लीज मुझे टच मत करो वो इसके साथ कोई भी फिजिकल रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहती रात में सिल्या एलन के पास आई एलन को लगता था कि सिल्या कुछ ना कुछ तो ट्रबल में है उसे हेल्प के लिए पूछ सकती है सिल्या कहती कि प्लीज यहाँ पर रुख जाओ एलन ने का मुझे कुछ न कुछ तो एविडेंस दो इसके बाद में यहाँ पर रुख सकता हो सिल्या के पास कोई भी एविडेंस नहीं था पर वो एलन को किस कर लेती है एलन की डॉर्टर ने इन दोनों को देख लिया इसके बाद एलन सिल्या को घर बेश देता है रात में जेरेमी और हेलन बात करे थे हेलन जेरेमी से गयती है कि अब यहाँ से जल से जल तुम चले जाओ सिल्या की मैरेज के वक्त वो जेरेमी को यहाँ नहीं जाती थी हेलेना ने का इसलिए आगो तुम्हारी वज़े से अलग कंट्री में जाना पड़ा था तुमने उसकी लाइफ बहुत ही ज़ादा हार्ट कर दी थी मैंने हमेशा तुम्हें प्रोटेक किया है पर अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तुम्हें तुम्हें प्रोटेक नहीं कर सकती अगली दिन एलन जाने के लिए रेडी था पर तभी उसे न्यूज मिली कि हेलेना का मर्डर हो चुका है अब इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन करने के लिए यहाँ पर रुख सकता है हेलेना को वायर से गला घोट कर किसी ने मार दिया था उसके रूम में जेरेमी को मौर्ड का पासपोर्ट मिला जिसमें लिखा हुआ है कि वो जुईश है उससे बात करने के लिए आता है मौर्ड ने एलन से कहा कि मेरी और जेरेमी के शादी सिर्फ एक समझोता था उसने मेरी जर्मनी से निकलने में हेल्प की थी मेरे पैरेंट्स भी अब इसी कंट्री में आने वाले है एलन इस बात को जाने देता है सिल्या ने एलन को पास आकर बोचा कि तुम्हें बुरा लग रहा है कि तुमने मुझे किस किया एलन कहता है कि मेरे साथ गेम्स खेलना बन करो हेलेना के बॉड़ी का इन्वेस्टिगेट करने के बात उन्हें उसके मूँ में टेनिस के रैकेट का थेड मिला हमने देखा था कि जेरेमी टेनिस की मैच ही खेल रहा था उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एलन उसके रूम में पोच गया इस रैकेट को ढूंड लेता है एलन ने उसे बुच्छा कि कल रात तुम कहा थे जेरेमी कहता है कि सी के पास एक बार में में था जेरेमी ने जो भी कहा था कि ओ मर्डर की वक्स सी के पास के बार में था इस बात के बार में इन्वेस्टिगेट करते है वहाँ से उन्हें पता चला कि ओए एक्च्वल में वही पर था वो सिलिया के साथ गया हुआ था पर सिलिया जल्दी से घर पर पहुझ गई थी एलन कहता है कि मुझे पता है वो मेरे पास ही आई थी ये बात सुनने के बाद रांसलेटर उस पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है कहती है तुमने मुझे बात क्यों नहीं बताए तुम उसे क्यों कवर करना चाहते हो एलन कहता है कि उसके situation बहुत ही delicate है उसे मेरी protection की जरूरत है अगली दिन एलन ने notice किया कि उसकी बेटी उससे भी बात नहीं करी उससे पुछने पर उसे पता चला कि सिल्या उस पर बहुत जादा गुस्सा हुई थी इसके बाद हम देखते है एलिना की funeral पर सब लोग आये हुए थे वहाँ पर एलन भी पहुचा murder के वक्ग Jeremy बार में था ये confirm होने के बाद उन्हें Jeremy को छोड़ना पड़ता है एलन ने फिर से Jeremy से बात करनी चाहिए वो बुशता है तुम्हारी sister तुम्हें hate क्यों कर दिया का इसके बीचे कुछ reason है Jeremy इस पर गुस्सा हो गया वो एलन को जोर से मारता है कहता है मेरी sister से दूर रहो उसने एलन की complaint उसके superior से कर दिया एलन जब return अपने घर पर जाएगा तो उसकी job जा सकती है पर यह नहीं हो सकता घर उपर सिल्या और Jeremy आके लिए थे Jeremy उसे कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हो प्लीज हमेशा मेरे साथ ही रहो उसके साथ अलग country में जाना चाहता था सिल्या इसके लिए उसे मना कर देती है कहती है हमारे भीच में कुछ भी हो नहीं सकता सिल्या ने पूछा क्या तुम मदर को मिस करते हो जेरेमी को भी बुरा लग रहा था सिल्या ने फिर से उसे कहा कि प्लीज यहां से चले जाओ जेरेमी इस बात पर गुसा हो जाता है उसने उसका गला पकड़ लिया कहा कि तुम सिर्व मेरी हो मैं तुमें किसी को भी छिनने नहीं दे सकता इसके बात फ्लैश बैक में हमें इन दोनों का बज़पन दिखाय जाता है इसमें जेरेमी की ट्विन ब्रदर को जेरेमी और सिल्या के बारे में पता था इस पर जेरेमी बहुत जादा गुसा हो गया एक रात इतनों बो एन आरो खेल रहे थे जेरेमी का ड्विन ब्रदर ये टार्गेट के पास था सिल्या अपने टार्गेट को हीट करने वाली थी पर Jeremy ने उसका Arrows के ब्रदर को इमार दिया इन दोनों ने मिलकर murder किया था Helena को सब कुछ पता था पर फिर भी Jeremy को उसने protect किया था रात में Celia से मिलने के लिए उसका फ्यांसे आया वो कहता है मेरे होने या ना होने से तो में कुछ भी फरक नहीं पड़ता गुशे में उससे ब्रेक अप करकर वहाँ से चला गया राट में सिल्या एलन के पास आती है एलन उसके साथ इंटीमेट होने लग गया उसके सारी चीज़े पूछ लैता है एलन ने पूछा कि तुम्हारे ग्स फियांसे की डेट कैसे हुई थी सिल्या ने का कि उसने मुझे और जेरेमी को एक साथ देखा था हम उसे देखकर हच रहे थे इस स्वज़े से हो बहुत ज़्यादा हर्ट हो गया इसलिए उसने सुसाइड कर लिए आलन पुछता है कि तुमने अपनी मदर को भी मारा था सिल्या कहती कि उसरा जेरेमी मदर को मारने के लिए कया पुर्षे मार नहीं पा रहा था सिल्या ने देखा और उसने अपनी मदर को मारने में उसकी हेल्प की हमेशा से ये दोनों एक दूसरे से मिले हुए थे ये कन्वेशन हो जाने के बाद भी एलन सिलिया को लाइक करता था तो इस वज़े से उसने उसे जाने दिया कहा कि जल से जल इस कंट्री से चली जा बॉर्डर क्रॉस करते वक्ट सिलिया पकड़ी की उस पर शख जाने के बाद उसकी इन्वेस्टिकेशन की जाती है पर सिलिया नों से बहुत request की अगली राज सबसे छुपा कर वो सिलिया को station पर छोड़ देता है कहता है कि अब तुम यहाँ से New York जा सकती हो ये दोना ही दुसरे को kiss करते है और सिलिया station पर wait कर रही थी एलन भी उस पर नज़र रखता है देखता है कि अब वो क्या करेगी सिलिया ने फिर जेरेमी को call कर दिया वो गहती है कि मैं गुम हो चुकी हूँ प्लीज मुझे help करो जेरेमी उसके पास पोच गया वो गहती है मुझे तुमारी जरुएत है जेरेमी ने कहा कि हमारी लाइफ अब बरबाद हो चुकी है पूलीस को हमारे बारे में सब कुछ पता है ये दोनों कभी भी एक साथ अब है नहीं सकते वो यहाँ पर उसे एक रूम में ले कर गया उसके साथ लास्ट टाइम वो इंटिमेट होने लग जाता है वो उसे भी गला घोट कर मारने के कोशिश करने लग गया अलन ने सब देख रहा था सिलिया की हेल्प करने के लिए जब तक वो हाँ पर पहुचा तब तक सिलिया ने जेरेमी को मार दिया था यही पर ये मूवी एंड हो जाती है सिलिया और जेरेमी ने एक दूसरे के साथ होने के लिए बहुत सारी गलत चीज़े की फाइनली एक दूसरे पर भी ये ट्रस नहीं कर सकते थे अपने खुद की जान बजाना इन्हें सही लगा इसी वज़े से जेरेमी ने सिलिया को मारने की कोशिश की पर सिलिया ये उसे मार देती है अब इसके बाद उसे भी जेल में जाना पड़ेगा तो आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको एक्स्पेनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविस लेकर आते हैं तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा वीज़े मिलेंगे और एक नम्यू के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये